स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने YouTube channel Tapasya teach में। दोस्तों आज मैं बात करूंगा कि बहुत सारे बैंक है जिसका आधार निकासी यानी कि AEPS से जो हम लोग निकासी करते हैं यानी कि ट्रांजैक्शन करते हैं वो बंद होते जा रहे हैं। हाल ही में SBI का बंद था, सेंट्रल बैंक का उससे पहले बंद था और अभी दो चार दिन से खबर मिल रही है कि बैंक ऑफ बड़ौदा यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा भी बंद हो गया। आखिर ये प्रॉब्लम क्रिएट कहाँ से हो रहा है और क्यों हो रहा है, तो इस पे आज हम लोग खुल के चर्चा करेंगे यानी कि बात करेंगे कि इसमें सुधार कैसे किया जा सकता है, इसको कैसे इस प्रॉब्लम को जो प्रॉब्लम हम लोग को हम लोग के सामने आ रहा है इससे कैसे बचा जा सकता है। तो आपको मैं बता दूं कि NPCI का ये जो थी कंप्लेन है, अधिकतर कंप्लेन मिल रहा है कि इस प्रकार से हो रहा है। जो NPCI है, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन इंडिया, इसके तहत सभी जो आधार निकासी लोग करते हैं उन पे निगरानी रह रही है, जिससे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है और उन बंद कर दिया जा रहा है निकासी को। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? तो मैं आप लोग को बता दूं कि अभी बैंक ऑफ बड़ौदा में जो ग्राहक को आप लोग पैसा निकालते हैं तो जैसे एक हज़ार रुपया निकालना है तो एक हज़ार दस रुपया निकालते हैं, पाँच हज़ार निकालना है तो पाँच हज़ार दस रुपया निकालना है। यही प्रॉब्लम मेन प्रॉब्लम है कि अगर आप आधार निकासी कर रहे हैं, कस्ट, कस्टमर को आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो हो सकता है आपको उसके लिए चार्ज ले रहे हैं, यही चार्ज प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। आप चार्ज क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट अकाउंट से काट ले रहे हैं। जो इस प्रकार की गलती आप हरगिज नहीं करें। आपको जो चार्ज लेना है, आप जिस रुपये जो रुपया निकाल रहे हैं उसमें से आप चार्ज ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अकाउंट से आप चार्ज नहीं काटिए, नहीं तो आपका जो आईडी है इसको पैन कार्ड के द्वारा ब्लॉक कर दिया जाएगा। अगर आपका आईडी एक बार ब्लॉक हो जाता है तो फिर दोबारा किसी कीमत पर चालू नहीं होगा। तो इसके लिए आप अपने घर वाले के किसी घर वाले जो कोई भी व्यक्ति है उनके नाम पर आप आईडी ले सकते हैं, लेके तब फिर से आप आधार निकासी कर सकते हैं। रपी पे हो गया, पे नियर बाई हो गया, इस सब पे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। ऐसा नहीं है कि एक पे एक ही AEPS जो है उस पे हो रहा है, सभी पे हो रहा है। तो इससे बचने के लिए आप लोग मल्टीपल ट्रांजैक्शन करें, यानी कि सौ का मल्टीपल करें, यानी कि शॉर्ट कोड में कहा जाए फुट रुपया का ट्रांजैक्शन आप नहीं करें। जैसे एक हज़ार पाँच रुपया, एक हज़ार दस रुपया, पाँच हज़ार पाँच रुपया, पाँच हज़ार पंद्रह रुपया, इस प्रकार के आप पैसा नहीं निकालें। नहीं तो अगर आपका आईडी एक बार ब्लॉक हो जाएगा तो फिर दोबारा किसी कीमत पर चालू नहीं होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ रहे हैं। तो कृपया इस प्रकार की गलती आप लोग नहीं करें और जिनका नया आईडी है वो इस प्रकार की गलती से बचे और जो भी पैसा निकाले मल्टीपल पैसा निकाले। सौ का जो मल्टीपल होता है उसके हिसाब से दस हज़ार, यानी कि राउंड फिगर में आप लोग पैसा निकाले। क्या राउंड फिगर में पैसा निकाले, उससे आपको भी सहूलियत होगी और जो आपके जैसे जैसे आपका ट्रांजैक्शन हो रहा है तो आपके ट्रांजैक्शन पे भी कोई असर नहीं पड़ेगा, यानी कि लगेगा कि आप सही काम कर रहे हैं, आप धोखाधड़ी नहीं कर रहे हैं कस्टमर के साथ, फिर आपका आईडी ब्लॉक नहीं किया जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मैं जो जानकारी दे रहा हूं आप लोगों को अच्छा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप घर पे बैठे इस प्रकार की जानकारी ले सकें।
सभी को नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।